सब्सक्राइब कीजिए विद्याविजन इस्टिटीट को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्टेश केस्टनल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए तो चले दोस्तों कॉश्चन नमबर फोर सॉल्व कर लेते हैं कॉश्चन नमबर फोर है चले दोस्तों इसको कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं बहुत easy है थोड़ा सा लंबा होता है लेकिन इसको कंस्ट्रक्ट करने में बहुत मज़ा आएगा तो चले जल्दी से इसको ड्रॉ कर लेते हैं दोस्तों इसको ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हम 11 cm की एक लाइन ड्रॉ करेंगे अब हम क्या करेंगे पॉइंट A से 30 डिगरी का एक एंगल ड्रॉ करेंगे और पॉइंट B से 90 डिगरी का एक एंगल ड्रॉ करेंगे दोस्तों इस पॉइंट से हम 30 डिगरी का एक एंगल ड्रॉ करेंगे और उसको ड्रॉ करने के लिए इसी पॉइंट से किसी भी रेडियस का एक आर्क ड्रॉ करेंगे अब उसी radius का arc हम इस point से draw करेंगे तो यह हमने arc draw कर लिया अब दोस्तों अगर इस point को और इस point को मिला दें तो यह angle 60 degree का होगा और इस angle को अगर हम bisect करें तो हमें 30 degree का angle मिल जाएगा तो दोस्तों यह हमारा 60 degree का एक angle हो गया अब दोस्तों इस point से इन दोनों के बीच की जो distance है इस distance के आधे से अधिक एक arc हम इस side में कीचेंगे again इस point से उसी radius की एक और arc हम कीचेंगे और माल लीजिए ये दोनों arc एक दूसरे को point P पे intersect कर रही है अब AP को आपस में मिला देंगे तो दोस्तों ये हमने angle draw कर लिया 30 degree अब इस angle को भी हमें bisect करना है now bisect angle BAP दोस्तों ये है angle BAP इस angle को भी हमें bisect करना है और इसको bisect कैसे करेंगे सबसे पहले इस point से इन दोनों के 20 की जो distance है इस distance का more than half radius लेके एक arc हम draw करेंगे again उसी radius की arc हम इस point से draw करेंगे और दोस्तों इसको आपस में मिला देंगे देखिए यहाँ पे angle BAP bisect हो गया अब दोस्तों point B से हम 90 degree का angle draw करेंगे दोस्तों point B से हम यहाँ पे एक 90 degree का angle draw करेंगे और इसको draw करने के लिए हम सबसे पहले किसी भी radius का एक और draw करेंगे अब उसी radius का arc हम इस point से draw करेंगे again उसी radius का arc हम इस point से draw करेंगे again उसी radius का arc हम एक और draw करेंगे और उसी radius का arc हम इस point से draw करेंगे माल लीजे ये दोनों आर्क एक दूसरे को पॉइंट आर्क पे इंटरसेट कर रही है अब भी आर्क को आपस में मिला देंगे तो दोस्तों ये हमारा 90 डिगरी का एक एंगिल हो गया अब इस 90 डिगरी के एंगिल को भी हम बाइसेट करेंगे दोस्तों इसको बाइसेट करने के लिए इन दोनों के बीज की जो डिस्टेंस है इस डिस्टेंस के आधे से ज्यादा कोई भी एक रेडियस लेके एक हम आर्क कीचेंगे अब उसी रेडियस की आर्क हम इस पॉइंट से कीचेंगे अब ये दोनों आर्क जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है उसको point B से मिला देते हैं और दोस्तों जहाँ पे ये दोनों angle bisector इंटरसेक्ट कर रहे हैं माल लेते हैं कि वो point है X दोस्तों इस point को हम X माल लेते हैं अब दोस्तों देखिए यहाँ पे आधा construction तो बन गया अब यहाँ पे बहुत ही simple है अब हम क्या करेंगे AX और BX के perpendicular bisector ड्रॉ करेंगे Now let's draw perpendicular bisector of BX BX और AX दोनों के perpendicular bisector ड्रॉ करेंगे और इसके perpendicular bisector कैसे ड्रॉ करेंगे सबसे पहले point X को center मान के more than half BX एक आर्क खीचेंगे और एक और आर्क खीचेंगे Again point B को center मान के उसी radius की एक और आर्क खीचेंगे और यहाँ पर नीचे भी एक और आर्क खीचेंगे अब यह दोनों आर्क जहाँ पे intersect कर रही है इनको आपस में मिला देते हैं दोस्तों यह हमने line segment draw कर ली अब मान लीजिए यह जो perpendicular bisector है यह इस line को point Z पे intersect कर रही है let's say it intersect AB at point Z इस point को हम Z मान लेते हैं अब दोस्तों again हम AX का perpendicular bisector draw करेंगे और मान लेते हैं कि वो AB को point Y पे intersect करेगा now let's draw perpendicular bisector of AX और मान लीजिए यह जो perpendicular bisector है यह AB को point Y पे intersect कर रही है अब दोस्तों XY और XZ को आपस में मिला देंगे अब दोस्तों देखिए यह angle होगा 30 degree और यह angle होगा 90 degree अच्छा है तो protractor से verify भी कर सकते हैं और दोस्तों यह जो triangle होगा XYZ that is the required triangle दोस्तों यह है वो triangle XYZ जो हमको construct करना था कर दोस्तों यह करेंगे यह जोस्तों कर दोस्तों पिरे यह कर दोस्तों यह जो से झाल